पात है कि जो लोग कहते थे चाट सौ पार, वहीं देश के पधान मंती जी भी बोटों से हारे हैं, वो जीते जरूर हैं, लेकिन बोटों से वो भी हारे हैं, कहां पांच लाग के लगवग बोट से जीतने वाले थे, या वो लोग दावा कर रहे थे कि दस लाग बोट से जीते लेकिन पुर्सासन अगर गिंती इधर उधर वाली जोड़ करके ना करता तो शायद वो भी डेड़ लाग से नीचे की जीत होती उनकी उतनी भी जीत नहीं होती कम से कम ये संदेश वीजेपी को समंगा थी कि जनता उनके खिलाफ है और हमें खुशी इस बात की है कि अब कर्टी के नेता अगर उनके नेता जेल भी चले गहए हो लेकिन आप कर्टी के नेता और कर्टाओं का मलोवल ली चे ये नहीं ऑह वह नीए अच्चे दिन में होगे दुख तकलीफ में भी होगे कम समाजबादी लोग के साथ मड़े देंगे मैं आपको फिर्जंगर्स के लिए बताई देता हूं उस समय भी यही कहा था कि उनके साथ अन्याय हो रहा है कि ऐसा अन्याय है कि एक मुख्यमंत्री जो जनता के लिए काम कर रहा था केवल अपने पॉलिटिकल स्वार्थ के लिए उन्होंने अन्याय किया है केवल एक संधेज देने के लिए कि वो कितने ताख़दवर है उन्हीं ताख़दवर लोगों को मैं कहना चाहता हूँ कि लोग तंत्र में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी के पास है वो जनता के पास है जनता ही सर्वोप्रे है हाल में ही जो चुना हुए है ये अलग बात है कि जो लोग कहते थे चार्सौ पार उन लोगों को जनता ने बहुमत नहीं दिया और जिस बड़ेश से हम लोग आते हैं उत्तवदेश में जहां वो दाबा करते थे के असी में असी सीटें जीच जाएंगे लेकिन उत्तवदेश की देंता का मैं धन्यवाद देता हूँ उन्होंने न केवल भारती जनता पार्टी को हराया है वलकि अपना फैसला समाजवादी पार्टी और इंडिया गडवंदन के पक्ष में दे करके उन्होंने भार्दिय जन्ता पार्टी की बहुमत की सरकार को भी रोकने का काम किया जहां उनके सांसद हा रहे हैं वहीं देश के पधान मंती जी भी बोटों से हा रहे हैं वो जीते जरूर हैं लेकिन बोटों से वो भी हा रहे हैं कहां पांच लाग के लगवग बोर्ट से जीतने वाले थे या वो लोग दावा कर रहे थे कि दस लाग बोर्ट से जीतेंगे लेकिन परसासन अगर गिंती इधर उधर वाली जोड़ करके न करता तो शायद वो भी डेड़ लाग से नीचे की जीत होती उनकी उतनी भी जीत नह चाहिए कि जनता उनके खिलाफ है और हमें खुशी इस बात की है आप पार्टी के कारकरता नेता अगर उनके नेता जेल भी चले गए हो लेकिन आप कार्टी के नेताओं के और कारकरताओं का मलो मल नीचे नहीं हुआ है मैं उन्हें बढ़ाई देता हूं वो यहां हमारे सा नहीं है अर्विन के जिवाजी उनकी पत्नी मंच पर हैं लेकिन एक एक कारता उनके साथ जड़ा हुआ आज भी उनके साथ खड़ा हो करके उनके रहाई के लिए लड़ाई लड़ रहा है जहां ये सरकार एक मुख्यमंद्री को जेल भेज़ चुकी है यह हमारे साथी इन्होंने ऐसा अन्याए देखा है, शायर लोक तद में किसी ने भी अन्याए नहीं देखा होगा. और राजनीत में हो सकता है, हमारी आपकी बिचावध धेरा में, हम कुछ स Uniकार 可以 करते हूं, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ होगा, कि अप पूरे के पूरे परिवार के साथ अन्याय हो जाए केबल आदरी मुहम्मद आजम खांस साब को नहीं जेल भेजा उनके परिवार के लोगों को भी उनके तमाम सहयोगी साथियों को भी यहां पर मुझे दिखाई दे रहा है जिन पर जूटे मुकत में लगे हैं कुछ दिन वो भी जेल हो आए लेकिन वो ड़ने वालों में से नहीं है इसलिए ना आप पार्टी का कारकरता ड़र रहा है ना हमारी यह समाजवादी लोग ड़र रहे हैं अगर हमारा राशा लड़ने का ही है संगर्स का ही है तो हम लोग लड़ने और संगर्स करने का राशा स्विकार करते हैं उनके स्वास को लेकर कि अर्विंद केजिवाल जी को जो चिनता है जहां कारकरताओं को चिनता है उनके परिवार उनकी बद्दी को चिनता है मुख्यमंत्री को केवल पॉलिटिकल स्कोर अपना बहतर बनाने के लिए अन्या हुआ है उनके खिलाब जितने मुगद्मे हैं सब खत्म होने चाहिए उने जिल से रिया होना चाहिए हलांकि एक बात मैंने चुनाओं से पहले कह दी थी कि कई ऐसी संसाइं हैं दिल्ली के पास जो पॉलिटिकल लोगों को समय समय पर परिसान करती हैं वो संसाइं उन्हें न्याई नीद देने देती हैं मैंने हलांकि वो कहा था एक सीनर जनलिस्ट से उन्होंने अख़वार में भी छाप दिया था कई ऐसी संस्थाइं हैं जो जान बूश करके पॉलिटिकल लोगों को बदराम करने के लिए उनको अपमानित करने के लिए जूटे मुकदमे लगाने के लिए हैं अगर जब कभी भी संस्थाँ हम लोग सत्ता में आएंगे ऐसी संस्थाओं को हमेज़ा हमेज़ा के लिए खतम कर देंगे हमारे लोग तंत्र में किसी को जूटा भसाना नहीं लिखा है हमारे समिधान में जूटा भसाना नहीं लिखा है लेकिन बीजेपी का पता नहीं कौन सा समिधान ने जिससे जूटा भसा देते हैं नजान ने कौन से सेक्शन में ये बिवस्ताइं बना देते हैं इसलिए हमारी लड़ाई और हम आपका हमेशा साथ देते रहेंगे आप अच्छे दिन में भी होंगे दुख तकलीब में भी होंगे तो हम समाजवादी लोग आपके साथ खड़े दिखाई देंगे मैं आपको इस संगर्ज के लिए बढ़ाई देता हूँ मैं आपके पार्टी के लोगों को धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मौका दिया है आने का मैं एक बार फिर शीमती सुनीता केजिवाल जी से कहूंगा कि वो लड़ रही है पत्नी होकर के भी वो लड़ रही है वो अपनी जिम्मेदारी निभा नहीं है हम उनके दुख तकलीब में उनके साथ हैं और संगर्ज में भी उनके साथ हैं हमें पूरा भरुस है उनको नियाय मिलेगा और अपने यहां आई हुए समाजवादियों से भी कहना चाहते हैं कि देर हो सकती अंधेर नहीं होगी एक दिन आप देखोगे वो भी बहार आकर के हम लोगे साथ बैठे होंगे इसी आशा के साथ हमें उम्मीद है कि नियाले उन सभी नेताओं को नियाय देगा जिनके उपर जूटे मुकत में लगे हैं जिनने पॉलिटिकल साजिश के तैद फसाये गया है मैंनी शब्तों के साथ मान जी का और संजय जी का और आप पार्टी के सभी नेताओं का बहुत-बहुत धन्यवाद और आप हार पकट करते हैं नमस्कार मैं हूँ एहमर अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और हाँ सस्क्राइब करना न भूलें धन्यवाद